हेलो एवरीवन, मेरा नाम पूजा मालविया है और मैं आपका स्वागत Online Padhai पर करती हूँ। आज का ये वीडियो हमारा हैशटैग day7 है, जिसमें कि हम करने वाले हैं hormones और डिजीजेस। ये दो चैप्टर का को मैंने क्लब करके किया है और ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगी कि यहाँ हम तैयारी कर रहे हैं CTET जनवरी 2024 में जो एग्ज़ाम होने वाला है, इसमें हम यहाँ तैयारी करते हैं इस चैनल पे विज्ञान की। और हमारा जो साइंस का कंटेंट होता है वो NCERT बेस्ड होता है और साथ ही साथ हम कोई भी कंटेंट करते हैं तो उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी उसी समय ऑन द स्पॉट सॉल्व करते हैं, जिससे कि ये पता चल पाए कि कितना हमको समझ में आया और कितना हम रिकॉल रख पा रहे हैं। ठीक है, साथ ही साथ मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगी कि मैंने चैनल पे NCERT क्लास सिक्स और क्लास सेवेंथ की टेक्स्ट बुक प्रॉपर फुल समरी के फॉर्म में अपलोड करी है, तो आप इन दोनों वीडियोस को देखना ना भूलें। और साथ ही साथ पेडागॉजी साइंस की, तो इस पेडागॉजी साइंस को मैंने एक घंटे में काफ़ी हद तक कवर किया है, मोस्टली चीज़ें कवर की हैं विद क्वेश्चन आंसर्स। तो आप इसको भी एक बार टू एक्स पे देख लेंगे तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी, आपकी अंडरस्टैंडिंग को और डेवलप करेगी, आपके एक्सपीरियंस के जो पढ़ने का है उसको और बढ़ाएगी। तो इन वीडियो से ज़रूर जुड़िएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको इस चैनल से आपके आ, मतलब के वीडियोस मिल जाएंगे जो कि साइंस से रिलेटेड होंगे। तो चलिए आइए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। और सेशन स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। और साथ ही साथ एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात जो कि सबको जानना ज़रूरी है कि हर रोज़ मेरा 10 बजे सुबह sharp at 10 A M in the morning 10 का डोज आ जाता है। और ये 10 का डोज क्या है, एक कंसेप्ट और उससे कंसेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस, या साथ ही साथ आपको कोई भी समरी मिलेगी या आपको मतलब साइंस से रिलेटेड कोई कंटेंट आपको रोज़ सुबह 10 बजे मंडे टू फ्राइडे आपको मिलेगा। सैटरडे संडे ऑफ रहता है मेरा, तो यहाँ से आप जुड़ना ना भूलें। साथ ही साथ मेरा टेलीग्राम चैनल है, इससे भी आप कनेक्ट हो सकते हैं। Online Padhai टेलीग्राम ऑफिशियल और Online Padhai टेलीग्राम ऑफिशियल ग्रुप जो है वो Online Padhai का, आप उससे जुड़िए। और ईमेल आईडी मेरी ये है, आप इसमें भी कनेक्ट हो सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। hormones, hormones क्या होते हैं? ये कुछ तरह के केमिकल्स होते हैं जो रिसाव होते हैं, जो कि एंडोक्राइन ग्लैंड्स जो है वो सिक्रीट करता है। और इनका काम क्या होता है? कंट्रोल करना, रेगुलेट करना किसके बॉडी के सेल्स के फंक्शन को और ऑर्गन्स को। ठीक है, और ये hormones किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं? कुछ वेरियस प्रोसेसेस होते हैं, जैसे डाइजेशन हो गया, मेटाबॉलिज्म हो गया, रेस्पिरेशन हो गया, स्लीप हो गया, लैक्टेशन हो गया, स्ट्रेस, ग्रोथ, डेवलपमेंट, रिप्रोडक्शन, मतलब सारा जो मोस्टली काम बॉडी का है वो कौन कर रहा है? वो hormones कर रहे हैं। ठीक है, बोलते भी हैं कि हार्मोनल चेंजेस हो गया, किसी कोई लेडी प्रेग्नेंट हुई तो हार्मोनल चेंजेस हो गया। ठीक है, या बॉडी में कोई डेवलपमेंट हुआ तो कहते हैं हार्मोनल चेंजेस हो गया। क्यों? क्योंकि बॉडी उस हिसाब से उसको रेगुलेट करती है और वो रेगुलेट कौन करता है? वो केमिकल्स करते हैं जो कि एंडोक्राइन ग्लैंड्स जो है सिक्रीट करती हैं। दूसरी बात, एंडोक्राइन ग्लैंड्स जो ऐसी ग्लैंड्स होती हैं जो कि ब्लड में डायरेक्टली क्या है hormones को रिलीज करती हैं और ये टारगेट साइट पे जाके जो है वो हिट कर देते हैं। इसको आइए समझ लेते हैं।
हिंदी में भी आपका यही लिखा है, कंटेंट आपका बाइलिंगुअल रहेगा तो आप चिंता मत करिएगा, चैनल को बस सब्सक्राइब कर दीजिएगा, आपको साइंस का कंटेंट यहाँ से मिल जाएगा। अब पर अभी भी आपने कोई तैयारी नहीं करी है तो आप इस चैनल से जुड़कर अपनी तैयारी को अभी से स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए, hormones वे रसायन होते हैं जो शरीर की कोशिकाओं और अंग के कार्यों में नियं, को नियंत्रित करते हैं और विनियमित करते हैं तथा फिर हार्मोन, पाचन, ये सब मैंने जो आपको इंग्लिश में बताया वही सब चीज़ सेम इसमें हिंदी में लिखी है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड है हमारी, जस्ट अ सेकेंड। ये मैंने आपको जो बताया कि जो hormones होते हैं वो एंडोक्राइन ग्लैंड जो है वो सेक्रेट करती है hormones, और ये डायरेक्ट कहाँ पे आ जाते हैं, ये डायरेक्ट ब्लड स्ट्रीम में फ्लो करने लगते हैं और टारगेट सेल को, टारगेट ऑर्गन को जाके हिट करते हैं और उसके हिसाब से उसका रिस्पॉन्स होता है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं जो कि हमारे एंडोक्राइन सिस्टम हमको पढ़ना है, और इस एंडोक्राइन सिस्टम में कुछ ग्लैंड्स हैं हमारी जो कि हमें पढ़नी बहुत आवश्यक है। तो ये ग्लैंड्स में सबसे पहली ग्लैंड हो जाएगी आपकी पीनियल ग्लैंड। तो एक एक करके मैं आपको सारे फंक्शंस इसके बताते जाऊँगी। पीनियल ग्लैंड क्या है, ये एक तरह का रिलीज करती है हार्मोन जिसको बोलते हैं मेलाटोनिन। ये मेलाटोनिन हार्मोन का काम क्या होता है, ये हमारे बॉडी के स्लीप साइकिल को रेगुलेट करती है। तो मेलाटोनिन क्या करती है, स्लीप साइकिल को रेगुलेट करती है, इसीलिए इसको बोलते हैं बायोलॉजिकल क्लॉक ऑफ बॉडी। ठीक है, बायोलॉजिकल क्लॉक ऑफ बॉडी कौन हो गया, पीनियल ग्लैंड हो गया, और जो कि रिलीज कर रही है मेलेटोनिन हार्मोन। ठीक है, नेक्स्ट हार्मोन की तरफ चलते हैं जो कि है पिट्यूटरी, सॉरी नेक्स्ट ग्लैंड की तरफ चलते हैं जो कि है हमारी पिट्यूटरी ग्लैंड। तो ये पिट्यूटरी ग्लैंड क्या है, बहुत सारे hormones जो है वो रिलीज करती है। सबसे पहली बात आपको जाननी ज़रूरी है कि ये हमारी होती है मास्टर ग्लैंड, जो कि और और भी जो है ग्लैंड्स को और भी लोगों को क्या है वो रेगुलेट करती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि हो गया थायराइड ग्लैंड हो गया, एड्रेनल ग्लैंड हो गया, फिर कुछ ऑर्गन्स हो गए, फिर ग्रोथ हार्मोन हो गया। तो इन सारे hormones को क्या है, मतलब एक तरह से मास्टर ग्लैंड है तो दूसरे भी हार्मोन ग्लैंड्स को क्या है ये रेगुलेट करेगी। ये आप पॉइंट याद रखेंगे। आइए अब जान लेते हैं क्या, अब जान लेते हैं कि इसके हमारे क्या क्या इंपॉर्टेंट hormones हैं जो कि पिट्यूटरी ग्लैंड जो है वो रिलीज कर रही है। तो सबसे पहला आपका हार्मोन हो जाएगा फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन या ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। इसका काम क्या होता है, ये मेंस्ट्रुअल साइकिल को रेगुलेट करता है। मेंस्ट्रुअल साइकिल किसमें होती है, फीमेल्स में होती है। ठीक है, नेक्स्ट बात आती है आपकी anti diuretic hormone. Anti diuretic hormone का काम क्या होता है, ये ऑस्मो रेगुलेशन को रेगुलेट करता है, रेगुलेशन। ठीक है, ऑस्मो रेगुलेशन। अब ये क्या है, इसकी साइट क्या हो जाएगी, किडनी। ठीक, नेक्स्ट बात आती है हमारी सी, ये हमारा हो जाएगा ग्रोथ हार्मोन। ठीक, ये सब किसकी बात चल रही है, पिट्यूटरी की। पिट्यूटरी ये सारे hormones को रिलीज कर रहा है, इसलिए पिट्यूटरी बहुत बड़ा हार्मोन है और इसलिए इनको मास्टर ग्लैंड भी बोला जाता है। पिट्यूटरी ग्लैंड है, हार्मोन नहीं है, पिट्यूटरी ग्लैंड है जो कि और भी hormones को या और भी ग्लैंड्स को रेगुलेट कर रही है। सॉरी मैंने गलत बोल दिया। ठीक है, तो ग्रोथ हार्मोन क्या हो जाएगा, ग्रोथ हार्मोन क्या करेगा, ग्रोथ और डिवीजन में हेल्प करेगा। ठीक है, नेक्स्ट बात आती है हमारी डी, डी हमारा हो जाएगा ऑक्सीटोसिन।
ऑक्सीटोसिन का काम क्या हो जाएगा, ये बर्थ कॉन्ट्रैक्शन में हेल्प करेगा, मतलब जब बच्चे को निकलना है यूट्रस से बाहर तो उस समय ऑक्सीटोसिन जो है वो हार्मोन रिलीज होने लगता है, और रिलीज कौन करता है, पिट्यूटरी ग्लैंड। ठीक है, याद रखेंगे कौन रिलीज करता है, पिट्यूटरी ग्लैंड। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। ठीक, नेक्स्ट बात आती है प्रोलैक्टिन। प्रोलैक्टिन आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा, लैक्टेशन। तो क्या है, कुछ मिल्क से सिक्रीशन हो रहा है, मतलब मदर में जो लैक्टेटिंग मदर है उसमें मिल्क सिक्रीट होने लगता है। नेक्स्ट बात आती है आपकी, चलिए अब, अब अगले हार्मोन की तरफ चलते हैं। अगला हार्मोन है हमारा, just a second, thyroid gland. Thyroid gland है ये आ, कौन सा हार्मोन रिलीज करेगा, ये हार्मोन रिलीज करेगा थायरॉक्सिन। थायरॉक्सिन हार्मोन क्या काम करेगा, ये मेटाबॉलिक रेट को रेगुलेट करेगा, मेटाबॉलिक रेट को रेगुलेट करेगा, प्लस करेगा बॉडी, बॉडी की जो बैलेंस्ड ग्रोथ है उसको क्या करेगा ये जो है वो रेगुलेट करेगा। ठीक है, नेक्स्ट बात आती है, नेक्स्ट हमारा हार्मोन हो जाएगा पैराथायराइड हार्मोन। थायराइड से रिलेटेड है तो इसलिए साथ में ही बता दे रही हूँ, पैराथायराइड हार्मोन। अब पैराथायराइड हार्मोन का क्या काम हो जाएगा, ये हमारे बॉडी के कैल्शियम लेवल को जो है बैलेंस करेगा। ठीक है, कौन सा हार्मोन, पैराथायराइड हार्मोन। क्या बैलेंस करेगा, कैल्शियम लेवल को बैलेंस करेगा और रिलीज करेगा कौन सा हार्मोन, ये पैराथायराइड ग्लैंड रिलीज करेगा क्या, पैरथ हार्मोन। ठीक है, पैराथायराइड ग्लैंड थी जो कि रिलीज करी पैरथ हार्मोन। ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट बात आती है एड्रीनल ग्लैंड की। ये एड्रीनल ग्लैंड दो तरीके के हार्मोन रिलीज करते हैं। पहली बात हो जाती है एड्रीनेलिन ग्लैंड्स रिलीज कर रही है एड्रीग्लैनिन हार्मोन, और दूसरा है कॉर्टिसोल। ये क्या है, कुछ ऐसे टर्म्स होंगे आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, जैसे हो गया फाइट, फ्लाइट, स्ट्रेस, ठीक है, उसके बाद हो गया इमरजेंसी। तो जहाँ पे भी ऐसे वाले सब शब्द आपको देखने को मिल जाए आप समझ जाएंगे एड्रिनल ग्लैंड है और हार्मोन की बात कर रहे हैं, एड्रेनालिन और कॉर्टिसोल। नेक्स्ट बात आती है पेनक्रियाज। पेनक्रियाज क्या सिक्रीट करता है, पेनक्रियाज सिक्रीट करेगा इंसुलिन, ये भी एक हार्मोन है, और दूसरा सिक्रीट करेगा ग्लूकेगॉन। ये दोनों का काम क्या होता है, ये शुगर के लेवल को मेंटेन करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात आ जाती है ओवरीज की। ओवरीज के दो हार्मोन्स हैं वेरी इंपॉर्टेंट, एक तो है एस्ट्रोजन और दूसरा है आपका प्रोजेस्टेरॉन। ये प्रोजेस्टेरॉन बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाता है, ऐसा लगता है कि मेल हार्मोन है, पर progesterone is a female hormone, याद रखेंगे। तो ये इन दोनों का काम क्या हो जाएगा, फीमेल जो सेक्सुअल कैरेक्टर्स है उनको निखार के लाना, जो फीमेल है पता लगे कि फीमेल है। और ऐसी टेस्टीज है, टेस्टीज क्या टी टी से हो जाएगा, T for testis, T for testosterone.
ये मेल के कैरेक्टर्स को जो है वो शो करने में ये hormones मदद करते हैं, ठीक है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड है हमारी। अब सारा कुछ हमारा जो लिखा हुआ है, जो मैंने अभी आपको बताया है, वही सेम चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं। जल्दी जल्दी से पढ़ लेते हैं कि प्रोड्यूस करता है pineal hormone, sorry pineal gland release करता है मेलेटोनिन जो कि स्लीप पैटर्न को रेगुलेट करता है। पिट्यूटरी हमारी मास्टर ग्लैंड है जो कि अदर भी ग्लैंड्स को रेगुलेट करती हैं, हमने पढ़ा। साथ ही साथ ये बहुत सारे hormones को रिलीज करती हैं, F S H, A D H, इनका क्या काम है, मेंस्ट्रुअल साइकिल को रेगुलेट करना, ऑस्मो रेगुलेशन को, ठीक है। Growth hormone, cell division, oxytocin, जल्दी जल्दी पढ़ेंगे, birth contraction, prolactin, milk production. आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए अगली यही सेम चीज़ हिंदी में भी लिखी हुई है कि ये मेलेटोनिन का उत्पादन करती है कौन, पीलियन ग्रंथि, फिर नींद के पैटर्न को प्रभावित करती है पिट्यूटरी ग्रंथि, मास्टर ग्रंथि कह, कहलाई जाती है, अलग से hormones को स्राव करती है। और आपका ये कौन सा हो गया, सबसे पहला आपका हो गया आपका F S H. F S H ये क्या करेगा, ये लक्ष्य अंडाशय है और भूमिका मासिक धर्म चक्र, ये जो आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल की बात हो रही है। फिर आपका ए डी एच है, ये लक्ष्य क्या है, किडनी है इसका और ऑस्मोरेगुलेशन का काम करता है। वृद्धि हार्मोन है जो कि वृद्धि में जो है मदद करती है। साथ ही साथ ऑक्सीटोसिन हो गया, ये जन्म के समय जो है वो बर्थ कॉन्ट्रैक्शन करती है। फिर प्रोलैक्टिन दूध का उत्पादन करती है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं जल्दी से। Next thyroid gland, so same मैंने आपको बताया कि कौन सा रिलीज करेगी, थायरोक्सिन, और ये बॉडी के ग्रोथ बैलेंस को करेंगे रेगुलेट। पैराथायरॉयड ये कैल्शियम बैलेंस को करते हैं। एड्रेनलिन, एड्रेनलिन और एड्रेनल ग्लैंड ये रिलीज करेंगे एड्रेनलिन और कॉर्टिसोल। और रोल क्या हो जाएगा, fight and flight, anti stress और इमरजेंसी के लिए प्रिपेयर करते हैं बॉडी को। और पेनक्रियास क्या सिक्रीट करेगा, दो ग्लूकागॉन और इंसुलिन जो कि शुगर लेवल को मेंटेन करता है। ओवरीज का काम है मेंस्ट्रुअल साइकिल के लिए। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन दो hormones हैं। टेस्टोस्टेरोन टेस्टिस द्वारा स्रावित किया गया हार्मोन है, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड है आपकी सेम हिंदी में। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड आ जाती है। अब हमें बात करनी है प्लांट के हार्मोन की। अभी तक तो हमने बात करी क्या ह्यूमंस के हार्मोन की। अच्छा एक पॉइंट और आपका रह गया है, उसको आप पहले देख लीजिए कि आ, मैंने हाँ ये हाइपोथैलेमस जो होता है, हाइपोथैलेमस देखो, हाइपोथैलेमस को कौन कंट्रोल, पिट्यूटरी को कौन कंट्रोल करता है, हाइपोथैलेमस। और पिट्यूटरी किसको कंट्रोल करता है, पिट्यूटरी बाकी और ग्लैंड्स को कंट्रोल करता है। तो पिट्यूटरी के, के पापा कौन हुए, पिट्यूटरी के पापा हुए हाइपोथैलेमस। और हाइपो और बाकी और ग्लैंड्स के कौन पापा हुए, पिट्यूटरी, ठीक है। ये समझ गए ना कि पिट्यूटरी को भी कंट्रोल करने वाला एंड जो है हाइपोथैलेमस है, जो कि कंट्रोल करता है किसको, पिट्यूटरी को, ठीक है। चलो अभी हम बैक आते हैं अपनी स्लाइड पे।
तो अब हमने देखा कि हमारे जो ह्यूमंस होते हैं उनके लिए कुछ कुछ hormones थे जो हमने भी पढ़े। इसके साथ साथ प्लांट्स जो पादप होते हैं उनको भी कुछ hormones की आवश्यकता होती है। सबसे पहली बात है कि प्लांट्स को क्या ज़रूरत होती है ग्रोथ के लिए? सनलाइट, वाटर, ऑक्सीजन, मिनरल्स। पौधों को अपनी वृद्धि और विकास के लिए सूर्य प्रकाश, पानी, ऑक्सीजन, खनिजों की आवश्यकता होती है। ये तो बाहरी कारक हो गए, ठीक है, ये हमारे कैसे कारक हो गए? बाहरी कारक। पर कुछ हमारे अंदरूनी आंतरिक कारक की भी ज़रूरत होती है जो क्या हो जाते हैं, हमारे hormones हो जाते हैं। प्लांट के hormones भी हमें पढ़ना बहुत ज़रूरी है। इनको फाइटो hormones के भी नाम से जाना जाता है। तो कुछ प्रमोटर्स होते हैं, कुछ इनहिबिटर्स होते हैं। तो मतलब कुछ hormones होंगे जो प्रमोट कर रहे होंगे, जो पादप के जो वृद्धि है उसको प्रमोट कर रहे होंगे, बढ़ा रहे होंगे, और कुछ क्या होंगे उसको घटा रहे होंगे। तो अब आपको इसको एग्जाम्पल्स याद रखने हैं कि ऑक्सिन, जिब्रेलिन और साइटोकाइनिन्स क्या हो जाएंगे, प्रमोटर्स हो जाएंगे, और इनहिबिटर्स में एब्सिसिक एसिड और इथाइलिन हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं जल्दी से। अब आप ये देख सकते हैं कि ये सीड कैसी है, डॉर्मेंसी स्टेज में है, फिर जर्मिनेशन स्टार्ट हो गया, फिर मैच्योर हो गई, फिर फ्लावरिंग हो गया, फिर राइप हो गई, फिर एब्सिशन मतलब पत्ते से झड़ना, टूट के गिरना पत्तों का स्टेम से, राइपनिंग मतलब प्रॉपर पक जाना, ठीक है। तो ये सब प्लांट हार्मोन की वजह से ही हो रहा है, ठीक है। अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अब Plant hormones को हमें बहुत ध्यान से पढ़ना है। जल्दी से पहली पहला देखते हैं, पहला हार्मोन क्या बोल रहा है। पहला हार्मोन बोल रहा है कि ऑक्सिन। ऑक्सिन क्या कर रहा है, मीन्स टू ग्रो, मतलब इसका काम ही क्या है, ग्रो करना। अब हमारे जो ये मान लो, अब ये ऊपर का जो शूट की टिप है और ये क्या है, रूट्स की टिप, इसको मैं अलग कलर, कलर से कर देती हूँ। ये जो शूट की टिप है और ये जो रूट की टिप है, तो इस टिप पे पाया जाने वाला हार्मोन कौन सा हो जाता है, ऑक्सिन हो जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसको एलोंगेट करने में हेल्प करेगा, सेल को डिवाइड करने में हेल्प करेगा, ग्रोथ करेगा और इंड्यूस करेगा पार्थिनोकार्पी। मतलब ऐसी सिचुएशन, ये पूछा जाता है what is parthenocarpy, मतलब कि फ्रूट का डेवलप हो जाना विदाउट फर्टिलाइजेशन, ठीक, इसको बोलते हैं पार्थिनोकार्पी और ये टोमेटोज में पाया जाता है। एग्जाम्पल भी आप याद रखेंगे, ठीक है। और कोई भी पत्ती अगर पूरी मैच्योर नहीं है, पूरी परिपक्व नहीं हुई है, तो उसका टूट के ना गिरना, मतलब अगर कोई कच्ची लीफ है, बोलते हैं ना कि अरे कच्चा पेड़ है, तो वो ऐसे ही झूल ना जाए, गिर ना जाए, तो उसको कौन बचाता है, ऑक्सीजन बचाता है। चलिए अगली स्लाइड, अगले हार्मोन की तरफ चलते हैं। अगला है जिब्रेलिन, जो कि क्या करता है, एलोंगेशन ऑफ स्टेम, ये भी इलोंगेशन, और ये इधर से भी ये बढ़ावा देगा, मतलब ये साइड साइड से भी क्या है, इसको तने को बढ़ाएगा। कौन, जिब्रेलिन। ये क्या था, ऊपर से बढ़ा रहा था उधर, और ये क्या करेगा, साइड से भी वो बढ़ाएगा, ठीक, इसको मोटाई भी देगा, ठीक है। उसके बाद हो जाएगा सेल डिवीजन में भी प्रमोट सीड जर्मिनेशन। नेक्स्ट बात आती है साइटोकाइनिन, हेल्प करेगा किसमें, सेल डिवीजन में, ग्रोथ में, और डिले लीफ एजनिंग, लीफ को जल्दी से बूढ़ा होने में, मतलब मैच्योर होने में उसे थोड़ा रोकेगा कि भाई आराम आराम से होते जाओ। ये आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। इथाइलिन आपसे पूछा जाएगा कौन सा गैशियस हार्मोन है, तो आप बता देंगे प्लांट हार्मोन में कि इथाइलिन जो है हमारा वो कौन कैसा है, हमारा गैशियस हार्मोन है, ठीक है। तो इथाइलिन कैसा हो गया, गैशियस हार्मोन हो गया, पहली चीज़। अब दूसरी चीज़ जो आपसे एग्जाम में पूछी जाती है मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो ये है कि ऐसा कौन सा हार्मोन है जो कि आपका प्लांट इनहिबिटर भी है प्लस प्लांट जो है आपका प्रमोटर भी है, मतलब growth inhibitor plus growth promoter, G I G P कौन सा हार्मोन है, तो ये हो जाएगा आपका इथाइलिन। इथाइलिन दोनों काम करता है, ठीक है। अब इसके बाद aids in fruit ripening, promote senescence and epinasty. Epinasty मतलब पेड़ की टहनी का ऐसा झुक जाना, ठीक। नेक्स्ट बात आती है एब्सिसिक एसिड, ये क्या है, ग्रोथ इनहिबिटर हार्मोन है प्योर। फिर मेंटेन एंड सीड डोरमेंसी, अब प्रमोट एब्सिशन, मतलब पत्ते जो है वो अब टूट के गिरने लगे, तो वो कब गिरेंगे, जब एब्सिसिक एसिड वाला हार्मोन जो है वो प्लांट में रिलीज होगा। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड ये सारे कुछ हिंदी में भी लिखा हुआ है कि ऑक्सीटोसिन का अर्थ है बढ़ना, जल्दी से देख लेते हैं एक बार। बढ़ना, फिर जड़ और अंकुर से युवा के सिरे से, फिर कोशिका वृद्धि को बढ़ावा देना, फिर पार्थिनोकार्पी को प्रेरित करना, पत्तियों फलों के समय से पहले गिरने को बढ़ावा देना, ठीक है, समय से पहले ना गिरने को बढ़ावा देना। फिर जिब्रेलिन का काम क्या होगा, तने को लंबा होना, फिर कोशिका विभाजन, फिर साइटोकाइनिन का क्या काम होगा, कोशिका विभाजन, वृद्धि, फिर उम्र में बढ़ावा में देरी। फिर एथाइलिन का काम क्या होगा, विकास प्रवर्तक के साथ साथ अवरोधक के रूप में भी काम आता है। फिर गैसीय रूप में प्रेजेंट होता है, फिर फलों के पकने में प्रेजेंट होता है, हेल्प करता है। अब आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा हार्मोन है जो कि फ्रूट को राइप होने में मदद करता है, तो ऐसा कौन सा name the hormone X that is that helps farmers in ripening of the fruit, तो कौन सा हो जाएगा, इथाइलिन हो जाएगा, ठीक है। एब्सिसिक एसिड क्या है, मतलब अब पत्ते गिर सकते हैं, वो किसकी मदद से गिर सकते हैं, एब्सिसिक एसिड की वजह से गिर सकते हैं। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड है हमारी, अब हमें कुछ ऐसे जीव जंतु पढ़ने हैं, जीव सूक्ष्म जीव पढ़ने हैं जो कि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। तो कुछ हमारे देखो जीव जो होते हैं सूक्ष्म जीव, वो यूजफुल होते हैं और कुछ हार्मफुल होते हैं। तो यूजफुल हो जाएंगे और कुछ हार्मफुल हो जाएंगे। तो जो हार्मफुल होंगे वो क्या करेंगे, वो पैथोजेंस होंगे एक तरह से, और वो पैथोजेंस क्या करेंगे, डिजीज कॉज करेंगे, ठीक है, इतना तो समझ में सबको ही पता होगा। और जो यूजफुल होंगे हमारे वो क्या करेंगे, वो या तो फूड में हेल्प करेंगे या मेडिसिन बनाने में, ठीक है। तो आइए जल्दी जल्दी देख लेते हैं। तो फूड में कैसे, जैसे अगर पहली बात करूँ मैं कर्ड की, तो कर्ड का फॉर्मेशन कैसे हो जाता है, बाय द बैक्टीरिया जिसको बोलते हैं लैक्टोबैसिलस, ठीक है, लैक्टोबैसिलस ये एक तरह का बैक्टीरिया है लैक्टोबैसिलस। अब ये क्या करेगा, कर्ड में बनाने में हेल्प करेगा। फिर आती है बात आपकी यीस्ट की, तो यीस्ट क्या है, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन में पहला यूज़ होगा। फिर आपका ब्रेड इंडस्ट्रीज में भी आपका यीस्ट यूज़ होता है, ठीक है। इसी तरह से बहुत सारे microorganisms आपके देखने में मिलेंगे जो कि फूड सेक्टर में आपको हेल्प करने को देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट बात आती है मेडिसिन की। तो मेडिसिन में आपने देखा होगा कि एक ड्रग होता है, क्या वो ड्रग का नाम है पेनिसिलिन।
ठीक, इसके ड्रग के और भी तरह तरह के नाम है, जैसे स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, एरिथ्रोमाइसिन। तो ये सब क्या है, एक तरह की ड्रग हैं जो कि किसके अगेंस्ट इन्फेक्टेड इन्फेक्शन में क्योर करती हैं, ये बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के लिए हेल्पफुल हैं, ठीक है। और ये क्या है, एक तरह से एंटीबायोटिक्स हैं। तो ये क्या हो गया, एक तरह से हेल्पफुल ही तो काम हो गया ना किसका, microorganism का। नेक्स्ट बात आती है, अगर ये सब चीज़ हो गई, अब इसके बाद बात आती है सेम वैक्सीन की। तो वैक्सीन भी हमारा किससे डेवलप होता है, एक microorganism से ही डेवलप होता है। जैसे कि वैक्सीन अगर कोई भी microorganism अगर बॉडी में एंटर होता है तो ये जनरली वायरसेस की बात हो रही है यहाँ पे, वायरसेस क्योंकि बैक्टीरियल के लिए तो हमने देख लिया एंटीबायोटिक्स, पर जो वायरसेस होते हैं उनके लिए एंटीबायोटिक्स नहीं हेल्पफुल होती है, उनके लिए क्या होगा, वैक्सीन्स की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर ये वायरस आपकी बॉडी में एंटर हो जाएगा तो बॉडी क्या प्रोड्यूस करेगी, इसके अगेंस्ट एंटीबॉडी प्रोड्यूस करेगी, और साथ ही साथ क्या, जिससे कि उससे लड़ाई कर पाए और उसको ख़त्म कर पाए। और उसके साथ ही साथ उसकी बॉडी में एक और चीज़ का काम होता है जो कि है मेमोरी को रिटेन करना। इस मेमोरी से क्या होगा कि अगली बात ये इन्फेक्शन होगा अगर सेम वायरस से तो बॉडी क्या है, बॉडी कोई इफेक्ट नहीं पड़ पाएगा। तो इसी चीज़ को यूज़ करके क्या है, साइंटिस्ट ने वैक्सीन बनाई। तो उस वैक्सीन को बनाने के लिए क्या किया कि जो microorganism लिया उसका इनएक्टिव फॉर्म लिया और बॉडी के अंदर इंट्रोड्यूस करा दिया। उस बॉडी के अंदर इंट्रोड्यूस कराने से क्या हो गया, कुछ एंटीबॉडीज सिक्रीट हुई उस फॉरेन microorganisms के लिए। अब ये माइक्रो फॉरेन एंटीबॉडीज़ जो निक, निकली, इंड्यूस हुई, जो बॉडी ने बनाई, इसको इससे क्या किया उन्होंने, वैक्सीन को बना लिया और वैक्सीन से फिर क्या है, नॉर्मल ह्यूमन बीइंग में डाल दिया। तो अब बात आती है कि एंटीबायो जो मैंने आपको बैक्टीरियल का बताया था, तो बैक्टीरिया को बनाने के, बैक्टीरिया को आ, के लिए जो था, बैक्टीरियल डिजीजेस के लिए जो एंटीबायोटिक्स यूज़ हो रही थी वो पेनिसिलिन थी। और ये पेनिसिलिन को किसने बनाया था, ये नाम आपको याद रखना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ये अलेक्जेंडर फ्लेमिंग फ्लेमिंग ने ये जो है वैक्सीन बनाई थी। और साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ वैक्सीन्स की, तो वैक्सीन्स की डिस्कवरी किसमें किसने की थी, वैक्सीन की स्मॉल पॉक्स की अगर मैं बात करूँ तो स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन की डिस्कवरी की थी किसने, एडवर्ड जेनर ने। ये एग्जाम में आप याद रखेंगे, वेरी वेरी वेरी, जितने आपको स्टार लगाने लगा लीजिए क्योंकि एग्जाम में भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा भी, मैं आपको जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिखाऊंगी, ठीक है। तो ये अब जैसे जितने भी वायरल डिजीजेस हैं तो उनके अगेंस्ट क्या है, वैक्सीन्स की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कौन सी वायरल डिजीजेस हो गई, ट्यूबरक्लोसिस हो गया, ठीक है, कॉलरा हो गया, स्मॉल पॉक्स हो गया, तो ये सब क्या है, इनके अगेंस्ट वैक्सीनेशन की ज़रूरत पड़ती है। ध्यान से सुनते जाइएगा बस, ठीक है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अच्छा, कुछ ऐसे microorganisms होते हैं जो कि क्या करते हैं, इकोसिस्टम में भी हेल्प करते हैं। जैसे आपने क्या सुना था, एक वर्ड सुना था नाइट्रोजन फिक्सेशन वाले microorganisms, जो कि राइजो, राइजोबियम था। अब ये राइजोबियम क्या कर रहा था, ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को किसमें यूजेबल फॉर्म में कन्वर्ट कर दे रहा था और ये यूजेबल फॉर्म प्लांट्स ले पा रहे थे, ठीक है। ऐसे ही साथ ही साथ गार्बेज को भी जो है वो डिकम्पोज करने के लिए या मैन्योर को फॉर्म करने के लिए कुछ माइक्रोबैक्टीरियाज की ज़रूरत होती है। तो ये डिकम्पोजिशन और रिसाइकलिंग इन सब में भी क्या है, microorganisms की आवश्यकता पड़ती है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। चलिए अब देख लेते हैं तो कुछ हमारे जो microorganisms जो हार्मफुल होते हैं, जो हानिकारक microorganisms है, उनके बारे में हमको पढ़ना है। तो सबसे पहले आ जाती है बात बैक्टीरिया की। तो सबसे पहले कैरेक्टरिस्टिक्स जान लेते हैं, क्योंकि आपके एग्जाम में कैरेक्टरिस्टिक्स से भी क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। तो बैक्टीरिया क्या होता है, ये सिंगल सेल्ड होता है, जैसे सेकेंड सिंगल सेल्ड होता है और ये कहीं भी एनवायरनमेंट में रह सकता है, ह्यूमन में, एनिमल्स में, कहीं भी ये रह सकता है। साथ ही साथ बैक्टीरिया के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप नोट करते जाइएगा कि पहला तो ये हो गया सिंगल सेल हो गया, दूसरा ये हो जाएगा कि ये माइक्रोस्कोपिक होता है, ठीक है। तीसरा ही हो जाएगा ये प्रोकैरियोट्स होते हैं, ठीक है, प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं। और इनकी जो सेल वॉल होती है, ये इनके पास सेल वॉल प्रेजेंट होती है और इनकी जो सेल वॉल है ये प्रोटेक्शन के लिए प्रेजेंट होती है, फॉर प्रोटेक्शन, ठीक है। उसके बाद इसके साथ साथ इसमें क्या होता है, रिप्रोडक्शन जो होता है ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, जिस जो कैसा होगा, बाइनरी फिजन के द्वारा रिप्रोडक्शन इसमें देखने को मिलता है। ये सब पॉइंट्स भी आप नोट कर लीजिएगा। चलिए अगली बात करते हैं हम, अगली बात है हमारी वायरस के। तो वायरसेस क्या होते हैं, वायरसेस हमारे माइक्रोस्कोपिक तो हम बोलते हैं, पर दे माइक्रोस्कोपिक बोलते ही हैं, पर they are not considered as micro organisms. ये microorganisms की तरह नहीं कहे जाते। क्यों? क्योंकि इनको रिप्रोडक्शन के लिए एक होस्ट की आवश्यकता होती है। मतलब अगर ये निरीह पड़े हैं, अगर ये ऐसे ही हैं तो निरीह पड़े हैं, पर अगर ये किसी की बॉडी के अंदर आ जाएंगे तो ये एक्टिव हो जाएंगे, ठीक है। पहली ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बात इनके लिए होती है ये। साथ ही साथ जो वायरसेस होते हैं ये आ, इनकी प्रवृत्ति बहुत जल्दी बदलती है, वायरसेस की प्रवृत्ति बहुत जल्दी बदलती है, बहुत जल्दी ये म्यूटेट होते हैं, इसलिए इनका जो है इनकी वैरायटीज़ बहुत देखने को मिलती है, ठीक है। ये इनके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो गए। नेक्स्ट बात आती है हमारी फंजाई की। तो फंजाई क्या हो जाता है, ये यूकैरियोट्स हैं और मल्टी सेलुलर इन नेचर होते हैं और इसके इसके साथ साथ ये इनकी जो फंजाई की जो सेल वॉल है ये बनी होती है किसकी, काइटिन की बनी होती है। ये आपको याद रखना है, ये एग्जाम में कई बार पूछ लेते हैं कि सेल वॉल किससे बनी होती है, काइटिन से बनी होती है। और जो सिंगल सेल, ये होते तो मल्टी सेलुलर होते हैं, पर जो single cell single cell fungi है उसका नाम होता है यीस्ट, ठीक है। तो सिंगल सेल फंजाई कौन सा हो गया, यीस्ट हो गया। चलिए नेक्स्ट बात आती है हमारी प्रोटोजोआ की। प्रोटोजोआ क्या होते हैं, सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म होते हैं और ये किसी भी एनवायरनमेंट में रह सकते हैं, ह्यूमन। तो जो मलेरिया है वो कैसे होता है, वो प्रोटोजोआ प्लाज्मोडियम की वजह से जो है मलेरिया होता है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड है हमारी। अब कुछ ऐसी डिजीजेज होती हैं जो कि कम्युनिकेबल हैं, जो कि एक दूसरे से एक दूसरे को हो जाती हैं, उनको कम्युनिकेबल डिजीजेज बोलते हैं। और कुछ नॉन कम्युनिकेबल हैं जो कि एक दूसरे से मतलब फैलती नहीं हैं। ये कैसे हो जाएगी, जैसे आपका कैंसर हो गया, फिर आपका डायबिटीज़ हो गया, फिर आपका क्या हो गया, आ, कोई भी ऐसी बीमारी जो जैसे हेडेक हो गया, तो ये सब क्या हो गया, ये सब एक दूसरे से फैलती नहीं है। पर कम्युनिकेबल डिजीजेज में क्या हो गया कि कॉलरा हो गया, ठीक है, फिर साथ ही साथ कॉमन कोल्ड हो गया, तो ये सब क्या है, एक दूसरे से फैल रहा है। चिकन पॉक्स हो गया, फिर आपको कम्युनिकेबल में आपका ये भी मलेरिया भी आ जाएगा, क्योंकि एक एज अ होस्ट जो है वो इधर से उधर कैरी करके चलता है, ठीक। तो ये कुछ ऐसी डिजीजेज होती हैं जो कम्युनिकेबल और कुछ नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेज हैं। ये भी एग्जाम में पूछी जाती हैं कौन सी कम्युनिकेबल है कौन सी नॉन कम्युनिकेबल है। जैसे कि आपके एग्जाम में अर्थराइटिस बहुत पूछते हैं, अर्थराइटिस, तो अर्थराइटिस क्या हो जाएगी, अच्छे से लिख देती हूँ अर्थराइटिस। तो अर्थराइटिस कैसी है, ये नॉन कम्युनिकेबल है, ठीक है। आपके एग्जाम में डायबिटीज़ पूछते हैं कम्युनिकेबल है कि नहीं, तो ये भी क्या है, नॉन कम्युनिकेबल है, ठीक है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। आपको दो जो है कैरियर्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं याद करने के, जो कि आपके एग्जाम में जो है पूछते पूछे जाते हैं, मॉस्किटो के हैं। तो सबसे पहला मॉस्किटो जो है फीमेल एनोफिलिस है। ये फिनो फीमेल एनोफिलिस मॉस्किटो है जो कि कैरी करती है क्या, प्लाज्मोडियम, और ये क्या कॉज करता है, ये कॉज करता है मलेरिया, ठीक है। और साथ ही साथ दूसरा है जो कि फीमेल है एडिस मॉस्किटो, एडिस मॉस्किटो, ये क्या है, एज अ कैरियर ऑफ किसकी, डेंगू। तो ये डेंगू वायरस का जो है कैरियर कौन हो गया, एडिस मॉस्किटो हो गया, ठीक है। ये भी फीमेल ही होती है और फीमेल एनोफिलिस जो है आपकी ये प्लाज्मोडियम, ये क्या है, ये मलेरिया को कॉज करता है, ठीक है।
चलिए आइए जल्दी से अब ये चार्ट पढ़ लेते हैं। इस चार्ट को आपको याद करके रट लो वाला सीन है, इसको आपको रट लेना है। इसी से क्वेश्चन आते हैं, इसी से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। इसलिए इंग्लिश और हिंदी मैंने साथ साथ लगा दिया है यहाँ पे। चलिए सबसे पहले देखते हैं कि हमारी बैक्टीरियल डिजीजेस कौन-कौन सी है, ठीक। तो हम मार्क कर लेते हैं, पहला ये बैक्टीरियल, फिर ये बैक्टीरियल, ये बैक्टीरियल, ये हमारी बैक्टीरियल डिजीजेस हैं। तीन हैं बैक्टीरियल डिजीजेस, ट्यूबरक्लोसिस, कॉलरा और टाइफॉइड, ये सब बैक्टीरिया से होती है कॉज। और आपसे एग्जाम में ये भी पूछते हैं कि कौन सी डिजीज़ एयरबॉर्न है, कौन सी वाटर फूड है या कौन सी वाटर बॉर्न है। तो ये सब आपको याद रखना पड़ेगा, बहुत अच्छे से याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो बैक्टीरियल डिजीजेस में ट्यूबरक्लोसिस आ गया जो कि एयरबॉर्न है, ठीक है। क्षय रोग जीवाणु वायु से होता है। फिर आ गया आपका कॉलरा, हैजा जिसको बोलते हैं, ये भी जीवाणु से होता है और जल और भोजन की वजह से जो है ये संक्रमित होता है, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है टाइफॉइड, ये जीवाणु से होता है और ये जल से होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं अब हमारी डिजीज़ जो है वो आ, कौन सी है, वायरल डिजीजेस। तो वायरल में measles virus, chicken pox virus, polio virus, ये सब आप नाम साथ साथ में पढ़ेंगे ना तो आपको याद रहेगा। फिर आपका आ जाता है हेपेटाइटिस ए वायरस। ये एग्जाम में ऐसे ही के ऐसे ही क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ये कैसे है, निकला है, ट्रांसमिशन क्या है, मोड ऑफ ट्रांसमिशन एयर, फिर एयर और कॉन्टैक्ट से, एयर और वाटर से, ठीक है। इसमें क्या हो जाता है, हेपेटाइटिस ए वाटर से जो है वो इधर से उधर फैलता है। अब इसको हम हिंदी में भी देख लेते हैं क्या लिखा है कि हमारी जो कौन सी हमने पढ़ी, वायरस से होने वाली मीजल्स, खसरा, फिर चिकन पॉक्स, फिर आपके पोलियो, फिर आपका इधर हो गया हेपेटाइटिस ए। तो ये सब क्या होगी, वायरल डिजीजेस हो गई, ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड है हमारी मलेरिया और एमेबिक डिसेंट्री, ये भी आपको याद रखनी है दोनों। तो मलेरिया में क्या हो गया, पॉजिटिव एजेंट हो गया प्लाज्मोडियम, ये क्या हो गया, पॉजिटिव एजेंट हो गया। फिर मोड ऑफ स्प्रेड क्या है, एनोफिलिस मॉस्किटो, ये स्प्रेड करता है इधर से उधर। फिर ये आपका ड्रग कौन सा है, क्लोरोक्विन, ये सब आपका जो है वो ड्रग है। मेन जो है ड्रग इसकी क्लोरोक्विन जो है ड्रग आपको जो है वो याद रखनी है, ठीक है। फिर है एमेबिक डिसेंट्री, एमेबियासिस जिसको बोलते हैं। अब इसका पॉजिटिव एजेंट क्या है, एंटामीबा हिस्टोलिका है, ठीक। ये कंटेमिनेटेड फूड से हो जाता है। अब इसमें क्या है, सिम्टम से डायरिया हो जाएगा, पेन हो जाएगा, नोजिया, वॉमिटिंग। तो ड्रग्स इसमें कौन सा है, मेट्रो, इसमें ड्रग आपको नहीं याद रखना है, मेन आपको याद रखना है कि एमेबिक डिसेंट्री अगर पूछेंगे तो ये हो रहा है किससे, एंटामीबा हिस्टोलिका से आपको ये डिजीज हो रही है, ठीक। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं।
अगली स्लाइड है, कुछ हमारे प्लांट की डिजीजेस हैं जो कि आपकी NCERT की हैं, तो ये भी आपको याद करनी ज़रूरी हो जाएंगी। तो बैक्टीरिया, फंजाई, वायरस, एक एक ही डिजीज़ है, याद कर लीजिए, ठीक है। सिट्रस कैंकर बैक्टीरिया से होता है, रस्ट ऑफ वीट फंजाई से होता है, येलो वेन मोज़ेक ऑफ भिंडी ओकरा ये वायरस से होता है, ठीक है। नींबू कैंकर, फिर गेहूं की, गेहूं की रस्ट, फिर भिंडी की पीत, ये क्या हो जाएगा, ये सब आपको याद रखना है कि कौन सा जीवाणु से है, कौन सा कवक से है, कौन सा वायरस से है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अब हमारे स्टार्ट होते हैं एमसीक्यूज, तो हम जल्दी जल्दी एमसीक्यूज सॉल्व करेंगे और आप मुझे बताएंगे कि आपके कितने क्वेश्चन ठीक हुए, ठीक है। यहाँ से आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टार्ट होती है। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन है, और अब अगर अभी भी आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपको मैं बताना चाहूँगी आपकी जानकारी के लिए कि इस चैनल पे हम CTET की प्रिपरेशन कर रहे हैं और CTET science की तैयारी हम यहाँ पे करते हैं अच्छे से। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा कि match the name of the glands. तो आपको मैच करना है name of the glands given in column A with the condition cause due to their irregular functioning given in column B. तो कॉलम ए में दी गई ग्रंथियों के नाम को कॉलम बी में दी गई उनकी अनियमित प्रणाली के साथ उत्पन्न स्थितियों से मिलाएं। तो क्या हो जाएगा, देखो अब इसका जस्ट अ सेकेंड, हम्म थायराइड, तो थायराइड क्या करेगा, थायराइड तो गोइटर से हो जाएगा, ठीक है। पेनक्रियाज क्या सिक्रीट करेगा, पेनक्रियाज क्या सिक्रीट कर रहा था, इंसुलिन और क्या था, ग्लूकेगॉन, जो कि क्या करेगा, डायबिटीज़ के लिए हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। एड्रिनल ग्लैंड क्या था, स्ट्रेस एंड एंगर के लिए था। एड्रिनल ग्लैंड एड्रीनेलिन, एड्रीनेलिन और कॉर्टिसोल रिलीज कर रहा था, ठीक है, जो कि कहाँ रिलीज कर रहा था, साइट क्या था, किडनी, ठीक। फिर क्या था, पिट्यूटरी ग्लैंड, पिट्यूटरी ग्लैंड क्या काम करेगा, स्टिमुलेटेड ग्रोथ, ठीक है। तो ये इसका ऑप्शन हो जाएगा। फर्स्ट का इसका शायद वो रह गया है, फर्स्ट का हो जाएगा थ्री, ठीक। ऐसे ही देख लेंगे, बी का मैंने आपको मार्क कर दिया, आप देख लेंगे, ठीक। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। Which of the following glands occur in pairs in human beings, कौन सी ऐसी ग्लैंड होती है जो कि पेयर, अब ये कैसे क्यों पेयर्स में है, क्योंकि एड्रेनलिन ग्लैंड्स कहाँ पे प्रेजेंट है आपका, किडनी में प्रेजेंट है, ठीक है। तो किडनी में क्या है, इधर साइड ऊपर, ऊपर side, just a second, kidney कैसी गंदी बनी है, ठीक है। तो किडनी में प्रेजेंट है, तो किडनी में क्या इधर साइड था ना एड्रेनलिन ग्लैंड, इधर साइड, ऐसे थायराइड ग्लैंड में ऊपर के साइड था, एक साइड इधर एक साइड इधर। तो कौन सी ऐसी ग्लैंड्स है जो कि क्या है, पेयर्स में प्रेजेंट है, तो किडनी में दो किडनी तो दो पेयर्स हो गए एड्रिनल के, ऐसे थायराइड का भी एक इधर साइड एक इधर साइड, तो दो हो गए, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा, एड्रेनलिन एंड थायराइड। निम्न में से कौन सी ग्रंथि मनुष्य में जोड़े में पाई जाती है, तो आपकी क्या हो जाएगी, एड्रेनलिन और थायराइड ग्लैंड। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। विच ऑफ द फॉलोइंग, आपको जरूर बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन ठीक हुए। Which of the following is a water borne disease of bacteria. अब देख रहे हैं ना, आपके क्वेश्चन आ गए कि कौन सा वाटर बॉर्न डिजीज है, तो अब आपको अगर याद नहीं होगा कि कौन सी वाटर बॉर्न डिजीज है तो आप नहीं कर पाएंगे, है ना। तो आपको याद करना पड़ेगा कौन सा वाटर बॉर्न है, कौन सा एयर बॉर्न है। तो मलेरिया, तो मलेरिया क्या आपका वाटर बॉर्न डिजीज है? आप खुद सोचिए। तो मलेरिया तो नहीं होगा, क्योंकि मलेरिया कैसे हो रहा था, प्रोटोजोआ से हो रहा था और एज अ कैरियर एक्ट कर रहा था। फिर टाइफॉइड और जॉन्डिस, तो टाइफॉइड आपका क्या वाटर बॉर्न डिजीज़ है? हाँ है, पर क्या जॉन्डिस वाटर बॉर्न डिजीज़ है? तो जॉन्डिस वाटर बॉर्न डिजीज़ नहीं है। नेक्स्ट बात आती है मलेरिया, मलेरिया भी नहीं है और जॉन्डिस भी नहीं है। फिर नेक्स्ट बात आती है टाइफॉइड एंड कॉलरा, तो ये आपका उत्तर हो जाएगा उत्तर नंबर फोर। ठीक है, चलिए अगली बात, अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है which of the following set comprises human disease caused by virus. अब आपको ऐसी डिजीजेस खोजनी है जो कि निम्न में से कौन सा उन मानव रोगों का समुच्चय है जो एक विषाणु द्वारा उत्पन्न होते हैं। तो एक विषाणु द्वारा कौन-कौन से उत्पन्न होते हैं, मतलब वायरस, वायरल डिजीजेस हमें खोजनी है। तो चलिए आइए देख लेते हैं। तो ट्यूबरक्लोसिस जो है होता है वो बैक्टीरिया से होता है, तो बैक्टीरियल डिजीज़ हो जाएगी। मीजल वायरस से होता है, ठीक है। कॉलरा जो होता है ये भी आपका बैक्टीरियल डिजीज़ है, तो ये तो ऑप्शन वैसे ही चला गया, ठीक है। हेपेटाइटिस वायरस से होता है, मीजल वायरस से होता है, पोलियो वायरस से, चिकन पॉक्स वायरस, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट उत्तर हो जाएगा। बाकी भी देख लेते हैं। कॉलरा जो होता है, कॉलरा आपका हो जाएगा बैक्टीरियल, तो ये बैक्टीरियल आते ही ये गलत हो जाएगा। फिर कॉलरा आ गया बैक्टीरियल, ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब एक है Z is a microorganism. Z एक microorganism है present in alimentary canal of human being. Z एक तरह का सूक्ष्मजीवी है जो कि मनुष्य के एलिमेंट्री कैनाल में प्रेजेंट होता है और present in alimentary canal of human being and other animals which aid in digestion of food. Z is a, तो जेड क्या होगा, आपके शरीर में कौन सा प्रेजेंट होता है, ई कोलाई प्रेजेंट होता है जो कि आपको डाइजेशन में हेल्प करता है, और ई कोलाई क्या हो जाएगा, ये एक तरह का बैक्टीरिया है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, टेबल दिया है, table the table below matches three human diseases. दो ह्यूमन डिजीजेस दी गई हैं with their causative microorganisms और उसके microorganisms बताए गए हैं। नीचे दी गई तालिका में तीन मानव रोगों और उनके कारक सूक्ष्म जीवों और सं, संचरण के तरीके से मेल खाती हैं। तालिका में कुछ प्रविष्टियों को एक्स वाई जेड के रूप में चिन्हित किया गया है और आपको एक्स वाई जेड जो है वो बताना है। अब आप देख सकते हैं इसमें क्वेश्चंस बहुत देखने में बहुत टफ लगते हैं पर होते बहुत आसान है। तो टाइफॉइड बैक्टीरिया से होता है, ठीक है, सही बात है।
पर मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या हो जाएगा टाइफॉइड का? हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था मोड ऑफ ट्रांसमिशन वाटर हो जाएगा, ठीक है। मीजल्स क्या होते हैं? मीजल वायरस होते हैं और मोड ऑफ ट्रांसमिशन दोनों ने लिखा ही है। डेंगू क्या होता है? डेंगू भी वायरस होता है। तो अब हमें ऐसा देखना है कि एक्स जिसमें वाटर हो, तो एक्स किसमें वाटर है? एक्स हमारा सी में वाटर है, ठीक है, सी वाटर और वायरस और वायरस, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एंटीबायोटिक्स आर इफेक्टिव अगेंस्ट। अब एंटीबायोटिक्स किसके इफेक्टिव अगेंस्ट होती हैं हमारे? तो देखो दो चीज़ें होती हैं, दो वर्ड हैं बहुत सिमिलर हैं। पहला है एंटीबायोटिक, ठीक है, और दूसरा है एंटीबॉडीज। जब भी बात एंटीबायोटिक की आ जाएगी तो आपको बैक्टीरियल के, के अगेंस्ट ये एंटीबायोटिक्स खाया जाता है, बैक्टीरिया के अगेंस्ट, और एंटीबॉडीज़ की बात आएगी तो एंटीबॉडीज़ जो है वो वायरसेस के अगेंस्ट जो है वो, अ, रिलीज़ होती हैं जनरली, ठीक है। उससे क्या है, वैक्सीन्स बनाई जाती हैं, ठीक। चलिए अब बात आती है एंटीबायोटिक्स आर इफेक्टिव अगेंस्ट, तो इसका मतलब है क्वेश्चन को बहुत घुमा के दिया गया है। अब हमें ऐसा उत्तर देखना है जो कि क्या हो जाएगी, हमारी बैक्टीरियल डिजीज़ हो जाएगी। आप देखिए कितने एग्जामिनर स्मार्ट है। तो hepatitis A virus, viral disease होती है। डेंगू फीवर, अ, डेंगू फीवर क्या हो जाएगा, कॉलरा, डेंगू फीवर क्या है, एक तरह से कैरियर जो है कौन सा, एडीज मॉस्किटो से, ठीक। कॉलरा, आपका कॉलरा हमारी बैक्टीरियल डिजीज होती है, इन्फ्लुएंजा वायरस हो जाता है, तो आपका ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट उत्तर हो जाएगा। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड है हमारी, in column A the name of scientist are given. ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप लिख लीजिए क्योंकि आपका ये क्वेश्चन रिपीट हो सकता है, इस तरह के क्वेश्चन बहुत आते हैं, ठीक है। आपको कॉलम ए और कॉलम बी में कुछ साइंटिस्ट के नाम और उनकी डिस्कवरीज दी गई हैं, अब आपको उनकी डिस्कवरीज से मैच करना है, ठीक है। तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने क्या किया था, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की डिस्कवरी की थी, ठीक बात है। फिर एडवर्ड जेनर ने क्या किया था, स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन हमने पढ़ा था अभी प्रीवियस स्लाइड में, ठीक है। फिर लुइस पाश्चर ने क्या किया था, फर्मेंटेशन किया था। फिर रॉबर्ट कॉच ने क्या किया था, रॉबर्ट कोच ने हमारा किया था एंथ्रेक्स बैक्टीरियम की खोज, ठीक है। तो हमारे हिसाब से ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है ए का फोर, बी का फाइव, सी का टू और डी का वन जो है करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। इसको आप याद कर लीजिएगा ऐसा का ऐसे ही, फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार। चलिए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड है हमारी, ये सेम हिंदी में भी है कि कॉलम ए में वैज्ञानिकों के नाम दिए गए हैं, कॉलम बी में खोजें दी गई हैं, वैज्ञानिकों के नाम उनकी खोजों से सही मेल कीजिए, ठीक। चलिए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। Just a second. Next slide है, which of the following set represent the communicable disease. मैंने आपको बोला था ना कि कम्युनिकेबल डिजीजेस के से भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है।
और मैं आपको बता दूं कि मैंने इसलिए आंसर्स इसमें लिख देती हूं जिससे कि अगर आप स्क्रीनशॉट ले रहे हैं और आप दोबारा रिवाइज करना चाहें तो आपको आंसर्स मिल जाए, आपको इधर उधर खोजने की ज़रूरत ना लगे, ठीक है। आपकी सहूलियत के लिए ही मैं आंसर्स लिख देती हूँ इसमें। नेक्स्ट है which of the following set comprises the communicable diseases. संचारी रोगों को आपको बताना है कौन से हैं इसमें। तो क्या संचारी रोग मलेरिया है? हाँ है। पर अनीमिया है संचारी रोग? तो अनीमिया नहीं है, अनीमिया तो खून की कमी से हो रहा है, ठीक है। फिर बात आती है टाइफॉइड है संचारी, स्वाइन फ्लू है संचारी, मलेरिया है क्या संचारी? हाँ है संचारी, और पोलियो है संचारी। तो इसका तो ऑप्शन नंबर टू करेक्ट उत्तर होना चाहिए। आगे देख डायबिटीज नहीं होगा, डायबिटीज आगे एनीमिया नहीं होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर टू करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगली स्लाइड है सेम कॉलम ए के, सॉरी पिछले स्लाइड पे आ गए हम लोग। Consider the following statement and choose the correct option. Measles is caused by, अब आपको क्या देखना है इसमें, कौन सा सही ऑप्शन है उसको जो है वो करेक्ट स्टेटमेंट है उसको चूज करना है। निम्नलिखित कथन पर विचार करें और सही विकल्प को चुनें। खसरा बैक्टीरिया के कारण होता है, देखते हैं किसके कारण होते हैं। Measles is caused by measles virus के द्वारा होता है, तो ये तो गलत हो गया। Malaria is caused by plasmodium, ये बात ठीक है, ठीक है। Typhoid is caused by bacteria, typhoid typhoid bacteria होता है जो कि किससे होता है, पानी से हो फैलता है। Leprosy is caused by virus, तो लेप्रोसी इस लेप्रोसी क्या होता है, बैक्टीरिया से, बैक्टीरियल डिजीज है, तो ये is not a viral disease, it is bacterial disease, ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है। लेप्री बैक्टीरिया होता है, ठीक। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका जिसमें टू और थ्री, थ्री के टू और थ्री, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड है हमारी the vaccine for small pox was discovered by. अब वैक्सीन स्मॉल पॉक्स का डायरेक्ट क्वेश्चन है, आप इसमें लगा देंगे एडवर्ड जेनर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which of the following statement are true about virus. अब वायरस के बारे में सही आपको स्टेटमेंट जो है वो बतानी है। अब ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगी, they reproduce on their own, तो क्या ये रिप्रोड्यूस करते हैं अपने आप? नहीं, ये अपने आप नहीं करते, इनको एक होस्ट की आवश्यकता होती है तभी ये अपना रिप्रोडक्शन जो है वो कर पाते हैं। They derive nutrition from host cell, ये बात बिल्कुल ठीक है। They lack cellular structure, they lack cellular structure, ये बात भी ठीक है। They help in decaying dead, ये तो क्या हो जाते हैं, सेप्रोट्रॉप्स हो जाते हैं, ठीक है, सेप्रोट्रॉप्स। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, टू और थ्री करेक्ट इस किस में है, ऑप्शन नंबर सी में इसका उत्तर मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ चलते हैं। Consider the following statement, diseases like dysentery and malaria are bacterial diseases. तो आपको स्टेटमेंट सही, निम्नलिखित कथन पर विचार करें। पेचिस और मलेरिया जैसी बीमारियां जीवाणु जनित बीमारियां हैं। Dysentery, just a second marker choose कर लूँ।
तो ये क्या हो जाएगा, डिसेंट्री कैसी डिजीज मैंने आपको बताई थी, ये थी प्रोटोजोअल डिजीज, ठीक है। और, अ, मलेरिया भी आपका प्रोटोजोअल डिजीज है, तो ये उत्तर नहीं होगा। टाइफॉइड एंड ट्यूबरक्लोसिस जो है, अ, आर प्रोटोजोअल, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। Influenza and chicken pox are viral disease, ये बात ठीक है। Polio and most coughs are viral disease, ये बात भी ठीक है। तो मतलब थ्री और फोर किसमें ठीक हो जाएगा आपका, only three and four correct उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड है which of the following statement is not correct about bacteria. अब बैक्टीरिया के बारे में कौन सी जो कथन है वो आपका गलत दिया गया है। तो शाकाहारी जीवों में मौजूद बैक्टीरिया सेलुलोज को टूटने में मदद करता है, तो ये बात जो है बिल्कुल सत्य है, ठीक। शाकाहारी जीवों में ये जो मदद करता है, गाय वाय में ये बहुत हेल्पफुल होते हैं। Bacteria use in preparation of antibiotics, antibiotic दवाओं की तैयारी में उपयोग किया जाने वाला बैक्टीरिया होता है, सही बात है, ठीक है। बैक्टीरिया का उपयोग ब्रेड और केक बनाने में किया जाता है, तो नहीं भाई बैक्टीरिया का नहीं उपयोग किया जाता है, यीस्ट का उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is not true about yeast. अब देखिए हर एक, अ, सूक्ष्म जीवी के बारे में भी एक एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया है इस तरह से, ठीक। तो देख लेते हैं which of the following statement is not true about yeast. कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है यीस्ट के बारे में। तो yeast is a single cell organism, सही बात है, यीस्ट जो है वो सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म होता है, बात बिल्कुल ठीक है। फिर yeast multiply rapidly and produce carbon dioxide in respiration, ये बात भी बिल्कुल ठीक है। Yeast can remain dormant for long time, ये बात भी सही है। पर यीस्ट रिप्रोड्यूसेस बाय फ्रैगमेंटेशन, ये बात गलत हो जाएगी। यीस्ट रिप्रोड्यूस करता है by the process of budding, ठीक है। ये आपको प्रोसेस भी याद रखना है, कौन सा प्रोसेस हो जाता है, बडिंग, तो इसका ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड है read the following paragraph and select the option that is correctly fill in the blank in a given order. Hindi में भी है, निम्नलिखित अनुच्छेदों को पढ़ें और उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए क्रम में रिक्त स्थान को सही ढंग से भरता है। जब कोई रोगवाहक सूक्ष्म शरीर में प्रवेश करता है तो शरीर आक्रमण, आक्रमणकारी से लड़ने के लिए डैश उत्पन्न करता है। तो वो क्या उत्पन्न करता होगा? क्या वो एंटीजन है? नहीं, एंटीजन तो वो खुद ही है। तो एंटीबॉडीज, एंटीबॉडीज टू और थ्री दोनों में है, ठीक है, देख लेते हैं। If dead or weakened microorganisms are introduced, मतलब जो microorganism है उसका डेड पार्ट अगर डाला जाए in healthy body, the body fights and kill them producing these. This is how dash work to prevent disease like this. तो डैश वर्क मतलब वैक्सीन्स के बारे में बात हो रही है कि एंटीबायोटीज, एंटीबॉडीज को प्रोडक्शन होता है वैक्सीन्स के बनाने में। और वैक्सीन, अब आप देखिए डायबिटीज़ के अगेंस्ट क्या वैक्सीन की ज़रूरत है? नहीं। आर्थराइटिस के अगेंस्ट वैक्सीन की ज़रूरत है? नहीं। आर्थराइटिस इसमें भी आएगा तो आपका ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, बस अभी हमारे सारे क्वेश्चंस खत्म हो गए। इसमें एक जो पॉइंट थोड़ा मिस हो गया है कि आपके जो hormones से क्वेश्चंस थोड़े मैंने इसमें शायद रह गए हैं, वो स्लाइड दूसरे पीपीटी में है, तो वो रिकॉर्डिंग के समय शायद रिकॉर्ड नहीं हो पाए क्योंकि वो पीपीटी ही दूसरी है, तो उसको मैं अलग से आपको 10 से 15 मिनट में सारे क्वेश्चंस करा दूंगी, क्योंकि हमने hormones का चैप्टर तो खत्म कर लिया है पर क्वेश्चंस हमारे अभी भी पेंडिंग है, तो मैं अलग से वीडियो पोस्ट कर दूंगी, तो आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा, छोड़िएगा मत, ठीक है। Till then thank you so much. और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, आपको इस चैनल से आपके काम के वीडियोस मिल जाएंगे। अ, कोशिश कर रही हूँ बस आप लोगों की चीज़ों को पूरा करने के लिए। Thank you so much for watching this video, thank you.